बॉलिवूड एक्ट्रेस जैकलीन फर्णांडिस की मुश्किले लगातार बढ़ती जा रही है। जैकलीन ने बताया कि सुकेश ने उनके लिए नेजी जैट किराये पर लिया था और उसके साथ ही एक हैलिकॉप्टर भी किराये पर लिया था। सुकेश चंदरशेखर से संपर्क करने के लिए कहा गया। जिन्हें जैकलीन शेखर रतना वेला के नाम से जानती थी। बकॉल जैकलीन जब उन्होंने सुकेश से संपर्क किया तो सुकेश ने अपने परिवार के साथ ही अपनी पहचान संड टीवी के मालिक के तौर पर बताये थी। जैकलीन को सुकेश चंदरशेखर ने ये भी बताया कि वो जे जैललिता की राजनीतिक परिवार से हैं और चिन्नाई से ही हैं। जैकलीन ने बताया कि सुकेश ने कहा था कि वे उनके बहुत बड़े फैन हैं और जैकलीन को साउथ की फिल्मों में काम करना चाहिए और सन टीवी के पास कई ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं और इसी कारण दोनों संपर्क में आये थे। इडी ने जो चार्टशीट दायर की है उसके मताबिक जब इडी ने उनसे सुकेश चंदरशेखर से कोई गिफ्ट मिलने के बारे में पूछा तो जैकलीन ने इजिंसी को बताया कि उन्हें एक लिमिटेट एडिशन पर्फ्यूम मिला है। और हेमीज ब्रेसलेट उनको मिला था। इसके अलावन नौनो लाक की तीन बिल्लियां और अर्वी घोडा भी दिया था जिसकी कीमत बावन लाक रुपे थी। जैकलीन ने बताया कि सुकेश की और से उन्हें एक मीनी कूपर कार भी मिली थी। मीनी कूपर कार के बारे में पूछे जाने पर जैकलीन ने कहा कि उन्होंने सुकेश से कार को वापस लेने के लिए कहा था क्योंकि वो उस कार को एक्सेप्ट करना चाहती थी। टाइम्सनाव नव भारत डिजिटल ओरिजिनल्स की रिपोर्ट खबरों के पीछे की खबर पहुँचाते हैं हम आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम टाइम्सनाव नव भारत को यूट्यूब पर लाइब देखिये सब्सक्राइब करिये और बेल आइकन जरूर दबाईए खबरों के पीछे की खबर पहुँचाते हैं हम आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम टाइम्सनाव नभारत को यूट्यूब पर लाइब देखिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दपाईए